जैडसर स्टेपलर सरकंप्सिजन की कोष्ट क्या आती है मैं आपका दोस्त डॉक्टर इपेश गोईल कॉस्पेटिक अंप्लास्टिक सरजन आज मैं आपका बताऊंगा कि जैडसर की कोष्ट कैसे डिसाइड होती है यूजिली जैपूर राजस्थान में 20-30,000 के कोष्ट के बीच में यह सरजरी होती है लेकिन अलग-अलग सेंटर पे इसकी कोष्ट अलग-अलग होती है उसका रिजन यह है कि सबसे इंपॉर्टन चीज है कि सरजन का experience कितना है पिछले 10 सालों मैं कॉस्मेटिक सरजरी कर रहा हूं और मुझे 10 सालों का experience है I'm a plastic surgeon board certified so general surgeon भी करते हैं इसकी यूरोलोजिस्ट भी करते हैं लेकिन यदि आपको सर्कम सीजन में कॉस्मेटिक रिजर्ट भी चाहिए तो इसमें बहुत important है कि कितने एंगल से उपर से करते हैं दूसरा जो फैक्टर है वो है पूटी सेटप कैसा है जो हमारा सेंटर है रेजविना कोस्मेटिक डेडिकेटिट सेंटर है जहां पर सिर्फ कॉस्मेटिक सेजरी होती है सो आप एक बार विजट जरू कीजिए ताकि आपको पता चल सके हमारा ओटी सेटप कैसा है जो तीसरा रिज़न है वो है कि आपके जो स्टैपलर की क्वालिटि कैसी है क्योंकि डूप्लिकेट स्टैपलर भी मार्केट में आते हैं कि कोश्ट थोड़ी कम पढ़ती है लेकि सेंटर्स जो कम कोश्ट में कर रहे हैं उनकी कोश्ट हमारे जो हम ओरिजनल जड़ा सा डिवाइस उसके कोई जड़ डिफरेंस नहीं है तो आपको ये तीन फैक्टर्स देखने हैं उसके बाद ये डिसाइड करना है कि कौन सा सेंटर हमें बैस्ट जल दे पाएगा क्योंकि ये सजड़ी बार-बार नहीं होती है और ये सजड़ी में यह दि कोई कॉम्प्लिकेशन होता है तो फ्यूचर में आपको आपके सेक्सुल लाइफ में या यूरीन करने में कई तरे की प्राब्लम्स आ सकती है सो इसमें कोश्ट को ध्यान में ना रखकर आप सबसे पहले यह देखें कि सर्जिन का एक्सपिरेंस कितना है इस टपर डिवाइस कौन सी यूज़ कर रहे है ओटी सेटप कैसा है उसके बाद आप यह सज़ी करवाएं क्योंकि 20-30,000 रुपे में यह सज़ी हो रही है तो कहीं ह में हो सकता है 24 में और 25 में और 25 में तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है तो पैसा इतना इंपॉर्टन नहीं है आपका टीटमेंट सही होना चाहिए रेजीविन और कोस्मोगेर वैशालेनेगर में है जहां पर आपको बैस्ट कॉलिटी टीटमें विदिन अफॉर्डबल काई म मिल जाएगा हमारे कॉंट्रेक्ट नंबर यहां दिये हुए हैं जिन पर आप हमें कॉंट्रेक्ट करके कोई भी क्वेरी हो तो हम पूस सकते हैं धन्यवाद